अजीत सिंह हत्याकांड के मामले में एस टी एफ ने धनंजय सिंह को राहत प्रदान कर दी है, यानी लखनऊ कमिश्नरेट पुलिस ने धनंजय को गैर जमानती धाराओं में आरोपी बनाया था, तो एस टी एफ ने अपनी जांच में उसको जमानती आरोपों का दोषी पाया है। इस मामले को लेकर तमाम प्रतिक्रियाएं भी हो रही हैं। हमारे साथ अजीत सिंह की पत्नी मौजूद हैं, हम उनसे बात करेंगे। क्या नाम है आपका?
रानू सिंह। मैं अजीत सिंह की पत्नी रानू सिंह हूँ।
रानू जी, ये बताइए कि एस टी एफ ने जो जांच की है, क्या आप उससे संतुष्ट हैं?
जी नहीं, मैं उनसे उनकी जांच से मैं संतुष्ट नहीं हूँ, क्योंकि बिना मुझे मुझसे बिना पूछे और मेरा जांच एस टी एफ को दे दिया जाता है। विभूतिखंड थाने में था, वहाँ से इन लोगों ने गाजीपुर थाने ट्रांसफ़र किया तो भी मुझसे नहीं पूछा गया। गाजीपुर थाने से इन लोगों ने एक ट्वीट हुआ और उस पर इनका, अब हम क्या कहें, आपात मतलब जिसमें है सोने पे सुहागा धनंजय सिंह का हो गया, जिसमें कि इन्होंने तुरंत अपनी सेटिंग करके ये एस टी एफ को सौंप दी। क्योंकि उससे पहले मैंने रेट दाखिल कर चुकी थी कि किसी स्वतंत्र एजेंसी को दिया जाए जिसमें मुझे न्याय मिले।
अच्छा, आपको क्या लगता है कि लखनऊ पुलिस इस मामले की सही जांच कर रही थी या एस टी एफ ने सही जांच की है?
सर, अभी जब तक लखनऊ पुलिस जब तक जांच कर रही थी तो कुछ तो ठीक चल रहा था। जब से एस टी एफ के पास ये जांच गई है मेरी, उसके बाद उन्हें बचाने का वो हर मुमकिन वो हर कोशिश करके इन्होंने इन्हें बचा रखा है, अपने तरफ से इन्होंने बचा लिया है, क्योंकि मुझे इंसाफ ऐसे नहीं मिलेगा। और ये मैं नहीं कह रही हूँ, क्योंकि इससे बहुत सी सारे केसेस हैं जिसमें धनंजय सिंह इन्वॉल्व हैं और एस टी एफ के पास उनका केस ट्रांसफ़र हुआ और एस टी एफ ने उन्हें बचा रखा है उसमें।
अच्छा रानू, आप ये बताइए कि लखनऊ पुलिस के पास तो जो विवेचना हुई थी, जांच हुई थी, उसमें तो आप शामिल थी, उस पूरी आपकी क्या भूमिका थी? आपको सब बताया जा रहा था, अपडेट किया जा रहा था पुलिस के द्वारा?
जी, मुझे सब बताया गया था और मेरा जितना भी साक्ष्य था, जितना भी हमारे पास एविडेंस था, सारी चीज़ें साक्ष्य के साथ सब कुछ लगा दिया गया था। उस लगाने के बावजूद एस टी एफ वालों ने इन्हें बरी कर रहा है उसमें।
नहीं, जब लखनऊ पुलिस ने जांच की थी तो जब पहले नाम आए थे जो एफ आई आर में दर्ज किए गए थे, मोहर सिंह ने जो एफ आई आर कराई थी उसमें ध्रुव सिंह, कुंटू सिंह, ये सब नाम आए थे। इन सब नाम से धनंजय का कोई नाता रहा है कभी?
जी, क्योंकि इन सब कुंटू सिंह, ये कुंटू सिंह, अखंड सिंह, अखंड सिंह धनंजय सिंह के बहुत खास हैं। प्रदीप सिंह कबूतरा है, ये भी धनंजय सिंह के साथ, इसने मेरे पति के घटना से एक साल पहले से इन लोगों की साजिश चलती थी। ये अब प्रदीप सिंह उन्हीं के फ्लैट में रहता था, धनंजय सिंह के, माननीय सांसद धनंजय सिंह के फ्लैट में प्रदीप सिंह रहता था।
किसके फ्लैट में? अच्छा, यहाँ लखनऊ में उनका कोई फ्लैट है क्या?
जी,
कहाँ पर है?
एक्सटेंशन में है सर। हाँ, तो सर उसमें वो एक साल पहले से रहता था, छः जनवरी।
क्या अजीत सिंह की हत्या से एक साल पहले तक वो यहाँ रह रहा था?
जी
लेकिन वो तो कुंटू तो बता रहे हैं जेल में है, शायद आजमगढ़ जेल में बंद था।
जी, तो कुंटू सिंह बंद थे, कुंटू सिंह जेल से ही सारी साजिश करते थे, प्रदीप सिंह कबूतरा बाहर था, तो इसने सारी चीज़ें यहाँ से वहाँ जो भी करना था, बातें हैं, मीटिंग है, ये सारी चीज़ें प्रदीप सिंह कबूतरा करता था माननीय सांसद धनंजय सिंह के पास जाके, और उन्हीं के थ्रू ये इन्होंने मेरे पति को धमकियाँ भी एक साल पहले आकर के मेरे घर पे उसने कहा। वहाँ पे आ, मेरे भाई थे, मेरे देवर थे, जो मेरे इस केस में वादी हैं मोहर सिंह, उन्होंने भी था, और उसने कहा था कि हाँ नहीं कुंटू भैया, अखंड भैया, इन लोगों के थ्रू आप आप सिप्पू सिंह जो विधायक थे उनके मर्डर केस में मेरे पतिवादी मुकदमा गवाह थे, तो उन लोग का एक
हाँ, उनकी गवाही होनी थी और मामला वो निर्णायक दौर पे चल रहा था।
हाँ छः जनवरी को मेरे पति का घट इन लोगों ने निर्मम हत्या किया। उस घटना के एक एक हफ्ते बाद ही मेरे पति का गवाही था सिप्पू सिंह विधायक वाले में। तो उन्होंने पहले से ही बोल रखा था कि हाँ नहीं तुम गवाही से नाम हटा लो अपना, गवाही मत दो नहीं तो तुम्हें मार दिया जाएगा। कि मेरे पति ने नहीं माना, उनको ये था कि मैंने जुबान दे दिया है और मैं सच का साथ दे रहा हूँ, मैं गलत नहीं कर रहा हूँ, तो इसलिए उन्होंने मना कर दिया। फिर इन लोगों ने कहा, फिर प्रदीप ने कहा कि हाँ नहीं धनंजय सिंह कुंटू और अखंड उनके थ्रू धनंजय सिंह से मिल करके हम लोग सारी सब तैयारी हो चुकी है और तुम्हें मरवा दिया जाएगा। उन्होंने कहा आपको
क्या इस तरह की धमकियां Ajit Singh को मिली थी
जी ये धमकियाँ मिली थी सर। इन्होंने ये धमकियाँ तो एक बार इन्होंने लखनऊ फ्लैट पे प्रदीप सिंह मेरे सामने दिया था, मेरे फ्लैट पे प्रदीप कबूतरा, प्रदीप सिंह कबूतरा धनंजय सिंह ने ही भेजा था, क्योंकि कुंटू, अखंड, धनंजय सिंह इन सब लोगों ने मिल चुके थे तो।
धनंजय सिंह ने?
और एक बार इन्होंने मेरे यहाँ पूजा था दो हज़ार बीस में फरवरी में, महामृत्युंजय का जाप चल रहा था, उस टाइम इन्होंने प्रदीप सिंह कबूतरा उस टाइम भी ये मेरे घर गया था, तो भी वहाँ भी धमकियाँ दिया था ये चीज़।
अच्छा, ये लगातार धमकियां मिलती रहीं तो आपने अपने पति को चेतावनी नहीं दी थी कि या तो गवाही ना दें या फिर अपनी सुरक्षा का इंतज़ाम कर लें?
सर मेरे पति ने बहुत कोशिश की अपनी सुरक्षा के लिए, उन्होंने हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट तक गया, सी बी आई जांच चल रही थी सर, पुलिस मतलब किसी ने कोई भी मदद नहीं किया। उन्होंने मैं वो वादी मुकदमा के वादी गवाह थे, उसके बावजूद उनको कोई सुरक्षा नहीं मिला। उन्होंने हर मुमकिन कोशिश की सुरक्षा के लिए, वो प्राइवेट भी पर्सनली अपना फाइनेंशियली रख के रख लें अपने लिए तो भी नहीं, नहीं मिला। और इस इसकी वजह से फिर ये सारी चीज़ें हम लोग बार बार थाने पुलिस यहाँ वहाँ जाए, हम आजमगढ़ में भी किए थे, उसके लिए मैंने डाला था कि हाँ नहीं कुंटू मेरे पति को कोर्ट में धमकियाँ दी थी।
अच्छा, ये कहा जाता है कि धनंजय सिंह के पास सरकार के कुछ मजबूत लोग हैं जो उसको संरक्षण दे रहे हैं, और जो आपने कहा एस टी एफ भी उसको कहीं ना कहीं से आश्रय दे रही है। क्या आप इस बात को स्वीकार करती हैं कि akhilesh yadav अगर विरोध कर रहे हैं, उन्होंने एक ट्वीट किया था जब वो धनंजय सिंह क्रिकेट खेल रहे थे, तो आरोप भी लग रहे हैं तमाम, क्या आपको ये लगता है कि सरकार और एस टी एफ जो चर्चा में है, सोशल मीडिया पर चर्चा में है, धनंजय को आश्रय दे रहे हैं?
सर, उनका बड़ा कद है, बड़ा नाम है, तो उनको कहीं ना कहीं उनको उनकी सेटिंग हो जा रही है, उनको ऊपर से तो उनको सपोर्ट मिल रहा है, प्रशासन का भी सपोर्ट मिल रहा है। तो मेरा बस वही है, माननीय मुख्यमंत्री जी से अपील मैं करती हूँ, उनसे मेरा गुहार है कि हाँ नहीं मुझे वो न्याय दें कि मैं अजित सिंह की पत्नी विधवा बोल रही हूँ, मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं, मुझे न्याय दें।
आपको कोई खतरा महसूस होता है क्या अभी?
जी, मुझे अभी भी हमारे लोगों के थ्रू मुझे धमकियाँ मिल रही हैं। मेरे फैमिली में मेरे बच्चे ही सब कुछ हैं। मैं अपनी सुरक्षा के लिए भी गुहार लगा रही हूँ, क्योंकि पति ने तो वही थे, उन्होंने चले गए, इन लोगों ने निर्मम उनका हत्या कर दिया, क्योंकि धनंजय सिंह से या उस घट उस घटना में जितने भी लोग थे, कोई दूर दूर तक मेरे पति का लेना देना कोई वास्ता नहीं था।
अच्छा रानू, एक बात बताइए कि अब तो चूंकि वो धाराएं ऐसी लगा दी हैं एस टी एफ ने जिसमें उसको जमानत लेने की भी ज़रूरत नहीं है, अब तो गैर जमानती जो धाराएं थी वो बदल के जमानती धाराएं हो गई हैं, चुनाव भी लड़ने की तैयारी कर रहे हैं, दो दिन बाकी हैं नामांकन के, तो आज या कल में शायद धनंजय नामांकन भी करा दें, जीत कर विधायक भी बन जाएंगे, अगर सरकार बनती है तो किसी ना किसी तरह से वो मंत्री बनने की कोशिश करेंगे। तो आप आपको आगे क्या लग रहा है, क्या सोचती हैं इसको लेकर?
मैं माननीय मुख्यमंत्री जी से अपील कर रही हूँ, क्योंकि मेरा किसी स्वतंत्र एजेंसी को मेरी जांच सौंप दी जाए, क्योंकि मुझे एस टी एफ पे भरोसा नहीं है। एस टी एफ उनसे मिली हुई है, एस टी एफ उन्हें हर कदम पे माननीय सांसद धनंजय सिंह का सपोर्ट करती है। और सर ये मैं नहीं, ये इन्होंने इतनी बार दो दो तीन तीन केसेस गया है जो जिसमें एस टी एफ वाले विवेचना से इनका नाम हटा दिए हैं, और मेरे भी केस में यही ये लोग कर रहे हैं, तोड़ मरोड़ कर रहे हैं, और मेरे केस को ये लोग ख़त्म, वहाँ से धनंजय सिंह का नाम निकाल देंगे।
आपने एक एप्लीकेशन भी दी थी कोर्ट में जिसमें कहा था निष्पक्ष जांच की जाए, क्या आपको ऐसा शक था कि एस टी एफ के पास विवेचना गई है तो निष्पक्ष जांच नहीं होगी?
जी, मुझे ऐसा था कि वहाँ जाने के बाद, क्योंकि दो बार ये लोग पहले कर चुके हैं, दो तीन बार, तो मुझे भी था कि ये जाहिर सी बात है ये लोग फिर मेरे साथ करेंगे, क्योंकि धनंजय सिंह और एस टी एफ दोनों लोग की दोस्ती बहुत गहराई गहराइयों से है, तो फिर कहीं ना कहीं उनकी दोस्ती उनके वसूलों पे भारी पड़ जाती है एस टी एफ के। एस टी एफ अपने वसूल से पीछे हट जाते हैं और अपनी दोस्ती को निभाने लगते हैं धनंजय सिंह को लेकर। तो सर मुझे नहीं है उस चीज़ से संतुष्टि।
बहुत शुक्रिया। रानू हैं अजीत सिंह की पत्नी, और उन्होंने कहा है कि एस टी एफ और धनंजय की दोस्ती है, बड़ा आरोप लगाया है और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से निष्पक्ष जांच की मांग भी की है। कैमरा सहयोगी प्रमोद के साथ विवेक त्रिपाठी, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।